Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं cell biology and biotechnology from SSC class 10 science to chapter number 8, जिसका देखेंगे Lecture नंबर 1। इसमें पहले थोड़ा Introduction देखेंगे, थोड़ी Introduction की बातें करेंगे, बेसिक बातें करेंगे एंड फिर सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे Stem cells के बारे में। ये क्या होते हैं, कहां मिलते हैं, इनका काम क्या है, इनका पर्पस क्या है, ये सब आपको बताऊंगा। If you are new to the channel, SUBSCRIBE करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। हम Cell Biology पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले सेल क्या होता है ये मुझे पता होना चाहिए। क्या होता है सेल? कुछ नहीं होता। Cell is the fundamental unit of life. Earth पे जितनी सारी लाइफ है, एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, बैक्टीरिया है, हाथी है, घोड़ा है, गधेड़ा है, जितने सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं सब सेल के बने हुए हैं, करेक्ट है। तो कहना इसे लाइफ का सबसे बेसिक यूनिट, सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट क्या है? सेल है, करेक्ट। फिर ये जो सेल है ना, वो ग्रुप बना लेते हैं। काफी सारे सेल्स जमा होकर एक ग्रुप बनाते हैं जिसको बोलते हैं टिश्यू। उस टिश्यू का भी definition कुछ इस तरह बनता है। देखो, a group of cells having the same origin, same structure and same function is called as a tissue. मतलब क्या, ये जो सारे टिश्यू के सेल होंगे उनका ओरिजिन सेम है। ओरिजिन मतलब क्या, ये सारे सेल सेम तरीके से बने होंगे, उनका ओरिजिन सेम रहेगा, उनका स्ट्रक्चर भी सेम रहेगा, उनका शेप सेम रहेगा एंड उनका फंक्शन भी, उनका काम भी सेम होगा। Such a group of cell is called as a tissue. By the way, ये दोनों डेफिनेशंस लिखते जाना, नोटबुक ले लो अपनी, कुछ बेसिक पॉइंट्स आपको एक एक बताते जाऊंगा, वो सब आप लिखते जाना, ठीक है। सेल का definition लिख लो, टिश्यू का definition लिख लो। कूल है, क्लियर है। अब बचपन से हम पढ़ते आए हैं, हमने क्या क्या पढ़ा है? हमने स्ट्रक्चर ऑफ सेल पढ़ा है। प्लांट सेल अलग होता है, एनिमल सेल अलग होता है, बैक्टीरिया का सेल अलग होता है, करेक्ट है। प्लांट सेल में सेल वॉल होती है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती है। तो हमने स्ट्रक्चर पढ़ रखा है। फिर हमने types ऑफ सेल्स पढ़े हैं। प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं, यूकैरियोटिक सेल होते हैं। प्रोकैरियोटिक कहां होते हैं? बैक्टीरिया में होते हैं। यूकैरियोटिक कहां होते हैं? ह्यूमंस में होते हैं, एनिमल्स में होते हैं, प्लांट्स में होते हैं, फंगस में भी होते हैं, करेक्ट है। हमने types पढ़ रखी हैं। फिर हमने सेल के अंदर का माल मसाला, सेल के अंदर के ऑर्गेनेल्स के बारे में भी पढ़ा हुआ है। देखो, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, गोल्गी बॉडीज, क्लोरोप्लास्ट है, माइटोकॉन्ड्रिया है, वैक्यूल है, न्यूक्लियस है, लाइसोसोम्स है, बहुत कुछ है, बहुत कुछ माल मसाला सेल के अंदर फिट होता है, ठीक है। ये तीन चीजें हमने पढ़ी हैं। एंड हमारे सेकंड चैप्टर में हमने सेल डिवीजन के बारे में भी पढ़ा हुआ है। कौन सा कौन सा होता है सेल डिवीजन? माइटोसिस होता है एंड मियोसिस होता है।
तो हमने क्या क्या पढ़ा है? हमने स्ट्रक्चर पढ़ा है, हमने types पढ़ा है, हमने ऑर्गेनेल्स के बारे में पढ़ा है एंड हमने सेल डिवीजन को पढ़ा है। इन सारे चीजों की स्टडी को हम बोलते हैं Cell Biology और साइटोलॉजी। ध्यान से सुनना बच्चों, साइटो मतलब सेल, साइटो मतलब सेल एंड लॉजी मतलब स्टडी। सेल की study is called as cytology. एकदम सिंपल बात है बच्चों। ये definition अगर आपको लिखनी है तो मैं रिपीट कर देता हूं, वो आप लिख लो, ठीक है। The study of structure, types, organelles of cell and cell division is called as cell biology और साइटोलॉजी। एकदम सिंपल बात, यहां तक बेसिक बातें समझ में आ गई। अब एक कहानी याद करो। ये कहानी हमने चैप्टर नंबर थ्री में रिप्रोडक्शन में, ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ते वक्त समझी है, तो उसको थोड़ा याद करते हैं। देखो क्या क्या दिख रहा है यहां पे आपको। यूट्रस है, यूट्रस के बाजू में ऐसा फैलोपियन ट्यूब है, फैलोपियन ट्यूब के नीचे यहां पे ओवरी है, करेक्ट। अब ओवरी में जब एग डेवलप होता है तब एक स्ट्रक्चर बनता है जिसको हम बोलते हैं फॉलिकल, है ना। फॉलिकल होता है जिसके अंदर एग बैठा हुआ है। एंड अगर हमने मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ी है, I hope आपने पढ़ी है एंड आपको समझ में आई है, मेंस्ट्रुअल साइकिल के फोर्टीन्थ डे पर होता है ओव्यूलेशन, मतलब ये जो फॉलिकल होता है वो फूट जाता है, it will burst and उसके अंदर जो एग है वो रिलीज हो जाता है इनटू the oviduct इस तरह से। ये रहा हमारा एग जिसको हम ओवम भी बोलते हैं, oocyte भी बोलते हैं, करेक्ट। अब ये जो एग है वो धीरे धीरे करके फैलोपियन ट्यूब में ऊपर की तरफ ट्रैवल करता है लाइक this. And अगर इस दौरान सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है या फिर सिंपल भाषा में सेक्स होता है तो स्पर्म रिलीज होंगे। अब देखो हमारा स्पर्म जो है सोल्जर है वो यहां पर आ चुका है यूट्रस में। एक्चुअली एक थोड़ी होता है, करोड़ों स्पर्म्स होते हैं, ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। अब ये जो स्पर्म है ये धीरे धीरे फैलोपियन ट्यूब के अंदर तैरते हुए तैरते हुए जाएगा एंड जाके मिलता है एग सेल को। स्पर्म और एग सेल दोनों क्या हो जाते हैं, फ्यूज हो जाते हैं, कंबाइन हो जाते हैं, इसको हम फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। एंड आफ्टर फर्टिलाइजेशन हमें क्या मिलता है, हमें मिलता है जाइगोट। यहां तक याद है सबको, जाइगोट बन गया। अब ये जो जाइगोट है ना, it is the first cell of the baby, single cell होता है। और ये सिंगल सेल अब डिवाइड होकर क्या बनता है, दो सेल बनता है। देखो सिंगल सेल जाइगोट डिवाइड होकर क्या बना, टू सेल्स। एंड ये कौन से टाइप का डिवीजन होगा, ये माइटोटिक डिवीजन होगा, माइटोसिस। जाइगोट से जब बेबी बनता है माइटोसिस से बनने वाला है, ये आपको बता देता हूं। कूल। अब ये दो सेल वापस डिवाइड होकर क्या बनेंगे, चार सेल बनेंगे। देखो चार सेल दिख रहे हैं अंदर स्ट्रक्चर में, चार का क्या होएगा भाई, वापस डबल होकर एट सेल्स बन जाएंगे। अब मुझे बताओ ये जो स्ट्रक्चर है फैलोपियन ट्यूब में, It looks like a ball of cells, काफी सारे सेल्स अरेंज हुए हैं एंड एक बॉल बन गया है। इस बॉल ऑफ सेल को हम क्या बोलते हैं? एम्ब्रियो बोलते हैं, ठीक है। फिर ये एम्ब्रियो और थोड़ा बड़ा होगा, फिर धीरे धीरे ये एम्ब्रियो यूट्रस की तरफ ट्रैवल करेगा इस तरह से, एंड फिर यूट्रस की जो अंदर की वॉल होती है उसको क्या बोलते हैं? एंडोमेट्रियम। वहाँ जाकर ये एम्ब्रियो खुद को अटैच कर लेता है, इसको बोलते हैं इम्प्लांटेशन। एंड फिर धीरे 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 करके यहाँ पर डेवलप होने वाला है बेबी, एंड आफ्टर नाइन मंथ्स बुड़ुक करके डिलीवर हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो ये पूरी कहानी हमने पढ़ी हुई है, पूरी कहानी हमें पता है। अब इस कहानी का तात्पर्य क्या है, कंक्लूजन क्या है, वो आपको मैं बताता हूं, ध्यान से सुनना। तो मान लेते हैं कि ये है एम्ब्रियो। एम्ब्रियो को हमने क्या बोला था? बॉल ऑफ सेल, जिसको मैं मास ऑफ सेल भी बोल सकता हूं, सेल्स का गुच्छा, मास ऑफ सेल। अब इस एम्ब्रियो से पूरा का पूरा बच्चा बना, करेक्ट है ना, बच्चा बना। बच्चे के अंदर ब्रेन है तो उसमें न्यूरॉन्स होंगे, बच्चे के पास ब्लड है तो उसमें red blood cell, white blood cell, platelets होगा, बच्चे के पास मसल्स हैं, बच्चे के पास स्किन है, बच्चे के पास लिवर है, लंग्स है, किडनी है, इतने सारे ऑर्गन्स हैं, इतने सारे सेल्स हैं, इतने सारे टिश्यूज हैं। ये अलग अलग टाइप के सेल्स कहाँ से बने? एम्ब्रियो से बने, करेक्ट है, मानते हो? All the different types of cells in the body कहाँ से बनते हैं? एम्ब्रियो से बनते हैं। तो अब ध्यान से सुनना, एम्ब्रियो के अंदर जो भी सेल्स हैं उनको हम बोलते हैं Stem cells. क्या बोलेंगे? Stem cells. कहां होते हैं स्टेम सेल? एम्ब्रियो के अंदर होते हैं। एंड इनका काम क्या है, अब ध्यान से सुनो। Can I say stem cells will give rise to all the different types of cells which are present in the organism body. Organism के बॉडी में जितने सारे सेल हैं वो सारे कहां से आए हैं? From the embryo. सबसे पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये लिख लो, समझ में आई पक्का। दूसरी बात, मेरे बॉडी में भी, एडल्ट बॉडी में भी बहुत सारे ऑर्गन्स के अंदर स्टेम सेल प्रेजेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा जो स्किन है, स्किन का अंदर का जो लेयर होगा नीचे का, उसके अंदर भी स्टेम सेल प्रेजेंट होते हैं। एंड वो क्या करते हैं, ध्यान से सुनो। मान लो कि मुझे कुछ इंजरी हो गई, मुझे कुछ लग गया है, चोट लग गई है, तो वो इंजरी धीरे धीरे हील होगी, ठीक होगी। तो हील होने के लिए नया स्किन सेल्स बनाना पड़ेगा। एंड वो नया स्किन सेल कौन बनाता है? स्टेम सेल बनाते हैं। स्किन के अंदर के लेयर में जो स्टेम सेल हैं वो नया स्किन का सेल बना कर देंगे एंड तुम्हारी इंजरी, तुम्हारा स्किन वापस रिपेयर हो जाएगा, हील हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? तो मुद्दा समझो, stem cells will also play a very important role in the wound healing process. Body का जो रिपेयर मैकेनिज्म है उसमें भी स्टेम सेल का बहुत बड़ा हाथ होता है।
यहां तक की बेसिक बातें समझ में आ गई पक्का? दो काम समझ में आ गए स्टेम सेल के, तो हम थोड़ा आगे चलते हैं। तो बच्चों डिपेंडिंग अपॉन सोर्स हमारे पास दो टाइप के, कितने टाइप के, दो टाइप के स्टेम सेल हैं। एक होता है Embryonic stem cell. अब इसका नाम पढ़कर आपको पता चल जाना चाहिए कि ये स्टेम सेल हमें कहां से मिलेगा। कहां से मिलेगा? एम्ब्रियो से मिलेगा। एम्ब्रियो के अंदर जो स्टेम सेल हैं उनको हम क्या बोलेंगे? Embryonic stem cell, बराबर है ना, सिंपल सी बात है। एंड दूसरा टाइप होता है adult stem cell. इसका भी नाम पढ़कर आपको पता चल जाना चाहिए कि यह हमें कहां मिलेगा। मैंने आपको बताया एडल्ट बॉडी में भी काफी सारे ऑर्गन्स में स्टेम सेल प्रेजेंट होते हैं, उनको हम क्या बोलेंगे? Adult stem cell बोलेंगे। सिंपल है। तो इन दोनों को एक एक करके पकड़ के इनके बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले let us understand embryonic stem cell क्या होते हैं। जो मैंने कहानी आपको बताई रिप्रोडक्शन वाली, वो थोड़ी रिकैप करते हैं थोड़ी फटाफट। चलो मान लो ये हमारा एग सेल है, एग सेल के पास आया स्पर्म, स्पर्म और एग सेल फ्यूज हो जाएंगे, कंबाइन हो जाएंगे, तो हमें मिलेगा, क्या मिलता है? जाइगोट मिलता है। अब इस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन तो बोलते हैं, लेकिन इसका एक और नाम है, उसको बोलेंगे कंसेप्शन। क्या बोलेंगे? कंसेप्शन। देखो fertilization and conception are same. तो ये बन गया zygote. Let's say this is day one. बच्चा बनाने का जो नौ महीने का प्रोसेस है उसका डे वन ये है कंसेप्शन, जिस दिन जाइगोट बनता है। कूल। फिर ये जाइगोट सिंगल सेल है, फिर वो डिवाइड होकर क्या बनता है? टू सेल्स। देखो भाई, और ये कौन सा डिवीजन होता है? Mitotic division. फिर दो सेल का क्या बनेगा? चार सेल। इस तरह चार बना, चार का क्या बनेगा? डबल हो जाएगा, एट सेल बनेगा। तो ये जो एट सेल वाला जो स्टेज है ये डे फोर तक कंप्लीट हो जाता है। बाय the way बच्चों, इतना डिटेल में आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा, बिल्कुल नहीं पूछेगा कोई भी, वो तो मुझे खुजली है इसलिए मैं आपको डिटेल में बता रहा हूं, जस्ट फॉर your understanding. आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए because biology is beautiful. तो अब मुझे बताओ, डे फोर तक एट सेल वाला स्टेज बन चुका है जिसके अंदर स्टेम सेल है। अब इसके आगे क्या होता है ना, दो टाइप के सेल्स बन जाते हैं, दो अलग टाइप के सेल्स यहां पे बनते हैं। देखो आपको एक बाहर का लेयर दिख रहा है सेल का, एंड एक अंदर आपको बहुत सारे येलो कलर के सेल्स दिखेंगे। तो यहां पे दो अलग टाइप के सेल्स बन जाते हैं ऑन डे फाइव, फिफ्थ डे के आसपास। कूल। अब आगे ये जो एम्ब्रियो है वो धीरे धीरे यूट्रस की तरफ ट्रैवल करेगा। फिर यूट्रस का जो वॉल होता है क्या होता है? एंडोमेट्रियम, वहां पर जाके ये चिपक जाता है। तो डे सेवन के आसपास हमारा एम्ब्रियो क्या हो जाएगा? इंप्लांट हो जाएगा इन द एंडोमेट्रियम। इंप्लांटेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। यहां तक की कहानी समझ में आई? करेक्ट। इसको अभी थोड़ा साइड में पार्क करो एक सेकंड के लिए, आपको एक दूसरा स्टोरी बताना है।
देखो अभी आप स्कूल में हो, you are in tenth standard, आप बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, maths, Hindi, Marathi, geography, history, civics, ये सारे सब्जेक्ट आप थोड़े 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 पढ़ रहे हो, बेसिक्स पढ़ रहे हो। किसी एक सब्जेक्ट में आपकी मास्टरी नहीं है, आप किसी एक सब्जेक्ट में स्पेशलाइज्ड नहीं हो। आप कैसे हो? आप अनस्पेशलाइज्ड हो। आपको बहुत कुछ आता है लेकिन थोड़ा थोड़ा आता है, पूरा नहीं आता है, आप अनस्पेशलाइज्ड हो। फिर मान लो कि आगे जाके आपने कॉलेज में साइंस लिया है, आपको इंजीनियरिंग करनी है तो आपने जेडब्ल्यू का प्रिपरेशन किया, आपने जेडब्ल्यू मेंस दिया, जेडब्ल्यू एडवांस दिया, वो क्लियर कर लिया, आपको आईआईटी में एडमिशन मिल गया। फिर आईआईटी में आपने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग स्टडी किया एंड आपका ग्रेजुएशन आईआईटी से हुआ, ठीक है। अब आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग बहुत अच्छी तरह से आता है। फिर आपको जॉब मिला एंड आपका जॉब है, क्या है जॉब? सॉफ्टवेयर डेवलप करना, you are a software developer. तो कहना इससे धीरे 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 आप डेवलप हुए, मैच्योर हुए, आपने बहुत सारी चीजें सीखी एंड आप स्पेशलाइज्ड हो गए हो इन सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट। समझ रहे हो? ये हमारी लाइफ की कहानी है। हम बचपन में अनस्पेशलाइज्ड थे, फिर धीरे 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 पढ़ाई करके हम स्पेशलाइज्ड हो जाते हैं एंड फिर हमें एक चीज बहुत अच्छे से आती है एंड हम जिंदगी भर वही करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम्स। ये स्टोरी समझ रही है? अब इस स्टोरी को हम हमारे बायोलॉजी में ऐड कर देते हैं थोड़ा। सो कहना इसे एम्ब्रियो के अंदर यहां पर अनस्पेशलाइज्ड Stem cell है। कैसे? अनस्पेशलाइज्ड Stem cell, इनका कोई स्पेसिफिक पर्पस नहीं है, ठीक है। लेकिन ये Stem cell आगे जाके अब धीरे धीरे चेंज होने लगेंगे, डेवलप होने लगेंगे। तो अब आगे क्या होता है देखो, एम्ब्रियो के अंदर जर्म लेयर्स बनते हैं, जर्माइनल लेयर्स। हमने चैप्टर नंबर सिक्स एनिमल क्लासिफिकेशन में पढ़ा था ना जर्माइनल लेयर। एम्ब्रियो में देखो ब्लू कलर का जो लेयर है वो क्या है? एक्टोडर्म है। एक्टोडर्म के नीचे आपको रेड कलर का जो लेयर दिख रहा है वो क्या है? मेसोडर्म है। एंड मेसोडर्म के नीचे जो येलो कलर का लेयर दिख रहा है वो क्या है? एंडोडर्म है। तो हमारे जो अनस्पेशलाइज्ड Stem cell हैं वो धीरे धीरे क्या बन रहे हैं? जर्माइनल लेयर्स बन रहे हैं। एंड ये जर्माइनल लेयर बनने का प्रोसेस डे ट्वेल्व तक कंप्लीट हो जाता है। एंड अब इसके आगे जर्म लेयर्स में से बेबी के अंदर के जितने सारे सेल्स हैं वो बनने वाले हैं। जर्म लेयर्स में से सारे सेल्स बनेंगे। एग्जाम्पल देता हूं, एक्टोडर्म जो है उसमें से हमें मिलता है न्यूरॉन्स, मतलब तुम्हारा जो नर्वस सिस्टम है, ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, वो सब कहां से आता है? एक्टोडर्म से आता है। फिर मेसोडर्म से हमें मिलते हैं बोन सेल्स, मतलब तुम्हारा जो पूरा स्केलेटन है वो कहां से बना है? मेसोडर्म से बना है। इनफैक्ट मेसोडर्म में से ब्लड भी बनता है, मसल्स भी बनते हैं। एंड एक और बात, आपके टेक्स्ट बुक में बोन सेल्स का नाम दिया हुआ है, साइंटिफिक नेम ऑस्टियोसाइट्स। ये ऑब्जेक्टिव्स में आ सकता है, तो प्लीज याद रखना इसको। What are bone cells? Osteocytes.
एंड एंडोडर्म में से काफी सारी चीजें मिलती हैं। एक एग्जांपल दिया है लिवर सेल्स, एंड इसका भी नाम हमें दिया हुआ है हेपेटोसाइट्स। हेपेटोसाइट्स ऑब्जेक्टिव्स में आ सकता है, याद रख लेना। कूल है? तो पूरी कहानी समझ रही है क्या हो रहा है। एम्ब्रियो के अंदर अनस्पेशलाइज्ड स्टेम सेल थे, वो धीरे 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 मैच्योर हुए, डेवलप हुए, चेंज हुए एंड स्पेशलाइज्ड बने। न्यूरॉन बना, बोन बना, लिवर बना। उसी तरह बॉडी के अंदर स्टमक है, हार्ट है, लंग्स है, किडनी है, लिवर है, ये सब बनने वाला है। तो कैन we से यहां पे क्या हुआ? A cell changes from one cell type to another cell type. हमारे जो स्टेम सेल हैं वो धीरे धीरे चेंज होकर डिफरेंट हुए। तो ये जो पूरी प्रोसेस है डिफरेंट होने की, चेंज होने की, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सेल्यूलर डिफरेंशिएशन। नहीं समझा? One more time, what is cellular differentiation? The process where a cell will change from one cell type to another cell type. हमारा स्टेम सेल धीरे धीरे चेंज होकर न्यूरॉन्स भी बना, बोन्स भी बना, लिवर भी बना, हार्ट भी बना, सब बना। इस पूरे चेंज के प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Cellular differentiation. अरे समझ में आ रहा है कि नहीं? काफी सिंपल सी चीज है। And usually the cell will change from a unspecialized type to a more specialized type of cell. समझा क्या? पक्का? अब आपको यहां पे रियलिटी बताऊं क्या होता है। तो मान लो ये हमारे क्या है, embryonic stem cell है। अब इसमें से बेबी बनेगा, बच्चा बनेगा, तो सारे सेल्स बनने वाले हैं बॉडी के। कितने होते हैं? Embryonic cells after differentiation they can form 220 different type of cells in the human body. आपके बॉडी के अंदर 220 अलग-अलग टाइप का सेल्स होता है एंड वो सारा सेल्स कहां से आता है? From embryonic stem cells. समझ रहे हो? बात तो बराबर है ना। ये हमारे स्टेम सेल हैं एंड वो 220 अलग-अलग टाइप का सेल बनाकर हमें दे रहे हैं। तो can I say they are the parent cells of all types of human cells. आपके जितने सारे सेल हैं उनका बाप कौन है? स्टेम सेल है। एंड एक और बात, ये जो स्टेम सेल है इनके पास एक स्पेशल एबिलिटी है, इनके पास एक स्पेशल पोटेंशियल है। कौन सी एबिलिटी है? They have the ability to develop into all cells of the adult body, है ना। बॉडी का हर एक सेल ये लोग बना सकते हैं, ये एबिलिटी उनके पास है। इस एबिलिटी को, इस पोटेंशियल को हम बोलते हैं Pluripotency.
अब इस वर्ड का मतलब समझो भाई, इसको तोड़ते हैं थोड़ा, काट के समझते हैं। प्लूरी मतलब मेनी, प्लूरल, प्लूरी मतलब मेनी, पोटेंसी मतलब potential, ability, the potential to develop into many types of cells. समझ रहे हो, समझ रहे हो? The potential to develop into many types of cells is called as pluripotency. पक्का? तो भी ध्यान से सुनना, ये जो सेल्स हैं ये चेंज होते हैं, उस चेंज के प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Cellular differentiation. लेकिन इनके पास जो एबिलिटी है टू चेंज, उस एबिलिटी को हम क्या नाम देंगे? Pluripotency. दो अलग चीजें हैं, cellular differentiation and pluripotency. Confuse मत हो जाना यहां पे, ठीक है? यहां तक समझ में आया तो थोड़ा आगे चलते हैं। तो देखो अब ये लोग ने क्या बोला है, if the stem cells are collected during the fifth और सेवेंथ डे, जाइगोट बनने के बाद पांचवें या सातवें दिन पर हम stem cells को कलेक्ट करेंगे। लेकिन कहां से कलेक्ट करोगे? किसी प्रेग्नेंट लेडी के अंदर एम्ब्रियो बना हुआ है, उसको तो तुम नहीं निकाल सकते ना, ऑब्वियस सी बात है। तो ये stem cells तुम्हें मिलेंगे कहां से? ध्यान से सुनना, याद करना वो दिन आपको मैंने IVF, in vitro fertilization, test tube baby सिखाया था। किस तरह बनता है टेस्ट ट्यूब बेबी? ओवरी में से एग्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है, फिर वो एग्स पेट्री डिश में लेते हैं, उनके ऊपर स्पर्म्स को रिलीज किया जाता है, फर्टिलाइजेशन होता है, एंड फिर पेट्री डिश में एम्ब्रियो क्रिएट किए जाते हैं। फिर उसमें से एक दो एम्ब्रियो प्रेगनेंसी पर्पस के लिए यूज किए जाते हैं, एंड काफी सारे एम्ब्रियो एक्स्ट्रा बचे हुए होते हैं। तो वो जो बचे हुए एम्ब्रियो हैं जो यूज नहीं हुए, उनको फेंकना नहीं है, उन एम्ब्रियो से हम हमारी स्टेम सेल रिसर्च करने वाले हैं। समझ रहे हो स्टेम सेल कहां से मिल रहे हैं? From the extra embryos produced during test tube baby process. Cool. तो चलो मान लो कि ये हमारा एम्ब्रियो है, अब इसको लेकर हम इसको लेबोरेटरी में ग्रो करेंगे, कल्चर करेंगे using specific types of chemicals. ध्यान से सुनना बच्चों, these stem cells they will be grown with certain biochemical stimulus in the laboratory. Simple भाषा में stem cells के ऊपर हम कुछ केमिकल्स रिलीज करेंगे सो that ये stem cells ग्रो होने लगे। Okay, and as per the stimulus they can transform themselves into desired type of cells.
मतलब क्या? अब इमेजिन करो मेरे हाथ में Stem cell है, ये क्या है इधर? Stem cell है। इनके ऊपर मैंने एक टाइप का केमिकल रिलीज किया, ठीक है, Stem cells के ऊपर मैंने एक बायोकेमिकल रिलीज किया, तो ये Stem cell मुझे मसल बना के देते हैं, ठीक है, Stem cell ट्रांसफॉर्म होके मसल बन जाते हैं। लेकिन अगर इन Stem cell के ऊपर मैंने कोई दूसरा टाइप का बायोकेमिकल रिलीज किया, हम्म, दूसरे टाइप का, तो ये Stem cell मुझे ब्लड के सेल, रेड ब्लड सेल बना कर देते हैं। लेकिन अगर इन Stem cell के ऊपर मैंने कोई तीसरे टाइप का बायोकेमिकल स्टिमुलस रिलीज किया, तीसरे टाइप का केमिकल रिलीज किया, तो ये Stem cell मुझे न्यूरॉन बना कर देते हैं। समझ रहे हो मेरी बात? डिपेंडिंग ऑन द केमिकल, आप कौन सा केमिकल यूज कर रहे हो, ये Stem cell आपको अलग-अलग टाइप के सेल्स बनाकर देंगे in the laboratory. Stem cell में से आपको हार्ट मसल्स भी बनाकर मिल सकते हैं, आपको लिवर के सेल्स भी मिलेंगे, आपको इंटेस्टाइन के सेल्स भी मिलेंगे, आपको स्किन के सेल्स, सेल्स भी मिलेंगे। Depending on the chemical you are using, stem cells can transform into any desired type of cell. समझ रहे हो? लेकिन ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसके पीछे भी कुछ राज होगा, बताता हूं। एक कहानी सुनो। मान लो कि ये मेरे बेडरूम का स्विच बोर्ड है। अब मेरे बेडरूम के अंदर लाइट्स हैं, पंखा है, एसी है, फिर एक छोटा सा लाइट है इधर ऊपर, फिर छोटे-छोटे येलो कलर के लाइट्स हैं, बहुत सारे लाइट्स हैं, लेकिन ये सब बंद हैं, ठीक है, सारे स्विच बंद हैं। तो इनको मुझे एक-एक करके चालू करना पड़ेगा, एक-एक लाइट को मुझे एक्टिवेट करना पड़ेगा। पहला बटन चालू करूंगा तो ऊपर का लाइट, सीलिंग लाइट्स चालू हो गए, दूसरा बटन चालू किया तो पंखा चालू हो गया, तीसरा बटन चालू किया तो येलो वाले लाइट्स चालू हुए, ठीक है। तो एक-एक लाइट को मैं मैन्युअली एक्टिवेट कर रहा हूं, चालू कर रहा हूं, समझ रहे हो? सारे लाइट्स प्रेजेंट हैं लेकिन बंद हैं, एक-एक करके उनको हमें चालू करना है। अब ये एग्जाम्पल लेके हम यहां पे अप्लाई करते हैं, ध्यान से सुनना। देखो Stem cell के अंदर सारे टाइप के जीन्स प्रेजेंट होते हैं। What are genes? Segments of DNA, DNA का टुकड़ा दैट कंट्रोल्स अ कैरेक्टर, हमने पढ़ा है ये। Stem cell में सारे टाइप के जीन्स प्रेजेंट हैं बट वो बंद हैं, डीएक्टिवेटेड हैं। अब Stem cell के ऊपर जब भी हम कोई केमिकल, बायोकेमिकल स्टिमुलस रिलीज करते हैं तो कुछ जीन्स एक्टिवेट हो जाते हैं।
And depending on the gene, कौन सा वाला जीन एक्टिवेट हुआ, हमारा Stem cell खुद को उस हिसाब से कन्वर्ट करेगा। सो, मान लो कि अगर मसल वाला जीन एक्टिवेट हुआ है तो Stem cell मसल बनने लगेगा, अगर ब्लड वाला जीन एक्टिवेट हुआ है तो Stem cell ब्लड बनने लगेगा, समझ रहे हो? अगर न्यूरॉन वाला जीन एक्टिवेट हुआ है तो हमारा Stem cell न्यूरॉन बनने लगेगा। So depending on the gene that is activated by the biochemical stimulus, stem cells will transform themselves into desired type of cell and thereby tissues, tissues भी बनेंगे and finally stem cell से ऑर्गन्स भी बनाए जा सकते हैं इन द लैबोरेटरी। ऑल्दो अब तक सक्सेसफुली ऑर्गन्स बने नहीं हैं, पूरा ऑर्गन, पूरा हार्ट, पूरा लिवर अब तक बनाया गया नहीं है, बट साइंटिस्ट लोग ने काफी सारे अलग-अलग टिश्यूज क्रिएट किए हैं यूजिंग Stem cell. स्किन बनाई गई है, हार्ट का मसल्स बनाया गया है, न्यूरॉन्स बनाया गया है। तो ये सारी चीजें Stem cell को यूज करके बना, बनाई जा सकती हैं। एंड फिर उनको कहाँ यूज करना है, किस तरह यूज करना है, वो भी आपको हो आगे बताऊंगा मैं। कूल, थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है स्टोरी, बट आई होप समझ में आई है। अगर समझी है तो चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Embryonic stem cell हो गया तो पकड़ते हैं adult stem cell को। क्या बॉडी है, चड्डी का एडवर्टाइजमेंट, चड्डी का ब्रांड दिख रहा है क्या? मुझे तो नहीं दिख रहा है, आप देख लो कौन सा ब्रांड है। एनीवे, मुद्दे पे आते हैं। अपने बॉडी के अंदर, एडल्ट बॉडी के अंदर थ्री मेन जगह होती है, थ्री मेन सोर्सेज होते हैं जहां पर हमें Stem cell मिल सकते हैं। कूल है, तो क्या बोलने का, देखो there are three main sources of stem cells in the body of adult person. Three main sources, इनके अलावा भी और भी ऑर्गन्स हैं जहां पर Stem cell प्रेजेंट हैं, ठीक है, लेकिन उनके बारे में हम यहां पर बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ मेन सोर्सेज के बारे में बात करेंगे। Three main sources. कूल, देखो नंबर वन आता है रेड बोन मैरो। अब आपका जो हिप बोन है, हिप समझते हो, पिछवाड़ा, बैक साइड, आपका जो थाई बोन है, आपका जो वर्टिब्रल कॉलम है, बैक बोन, इन सब बोन्स के अंदर एक जेली लाइक मटेरियल होता है, एक फ्लूइड जैसा होता है, उसको हम बोलते हैं बोन मैरो। जो लोग बकरा खाते हैं वगैरह खाया होगा उनको पता होगा पाया बनता है, वो पाया में क्या होता है, बोन मैरो होता है जिसको खाया जाता है, राइट। तो ये बोन मैरो के अंदर होते हैं Stem cell, एंड ये Stem cell बनाते हैं blood. I repeat, bone marrow के अंदर का Stem cell क्या बनाता है, ब्लड बनाता है।
तो बेसिकली आपके बॉडी में जितना सारा ब्लड है वो कहां बना है? बोन मैरो के अंदर मैन्युफैक्चर हुआ है। समझ रहे हो? Number one source. Number two, हमारा जो चर्बी है, फैट्स है, एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू हमने लास्ट ईयर नाइन्थ में पढ़ा है, चर्बी, इसके अंदर भी Stem cells प्रेजेंट होते हैं। एंड तीसरी बात, हमारा जो ब्लड है, ब्लड के अंदर भी कुछ क्वांटिटी में, स्मॉल क्वांटिटी में Stem cells प्रेजेंट होते हैं। तो ये हो गए हमारे तीन major main sources of stem cell in the adult body. Cool. Apart from these, इनको थोड़ा अभी साइड में रखो, इनके अलावा भी stem cells can be obtained from the cord blood immediately after birth. जब बेबी डिलीवर होता है, हमने बात की थी ना, अम्बिलिकल कॉर्ड होती है, प्लेसेंटा होता है, तो उस अम्बिलिकल कॉर्ड के अंदर भी ब्लड होता है, उस ब्लड को बोलते हैं कॉर्ड ब्लड। एंड इस कॉर्ड ब्लड के अंदर भी क्या होता है, Stem cell होते हैं। एंड दुनिया में बहुत सारी जगहों पर लोग अपने बच्चे का कॉर्ड ब्लड प्रिजर्व करके रखते हैं, स्टोर करके रखते हैं फॉर फ्यूचर यूज। तो अब इसको स्टोर किस तरह करना है, तो लेट अस अंडरस्टैंड एक छोटा सा टॉपिक, Stem cell प्रिजर्वेशन। देखो, जैसा स्पर्म बैंक होता है जहां पर स्पर्म को प्रिजर्व किया जाता है, वैसे ही Stem cell बैंक होती है जहां पर Stem cell को प्रिजर्व किया जाएगा। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले for the purpose of preservation stem cell samples are collected. Stem cell को कलेक्ट करना पड़ेगा। कहां से कलेक्ट करेंगे? From the cord blood number one, या फिर from the bone marrow. Bone marrow के अंदर से भी Stem cell को कलेक्ट किया जा सकता है, या फिर फ्रॉम द एम्ब्रियो। हमने, मैंने बताया ना, टेस्ट ट्यूब बेबी बनाते वक्त जो एक्स्ट्रा एम्ब्रियो बच जाते हैं उनका भी Stem cells हम कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर these samples will be kept in small sterile vials. Vials मतलब छोटा टेस्ट ट्यूब जैसा होता है, छोटा सा, उसके अंदर हम हमारा सैंपल भर के रख देंगे। एंड फिर these vials will be kept in liquid nitrogen at the temperature minus one thirty five to minus one ninety degree Celsius. Liquid nitrogen के अंदर उसको स्टोर किया जाएगा एट दिस टेम्परेचर, और ये टेम्परेचर ऑब्जेक्टिव्स में आ सकता है, तो इसको भी थोड़ा सा याद रख लेना। तो आज हमने क्या-क्या पढ़ा? हमने Embryonic stem cell पढ़े, क्या होते हैं, कहां होते हैं और किस तरह काम करते हैं। हमने adult stem cell पढ़े एंड हमने Stem cell का प्रिजर्वेशन पढ़ा। आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त करेंगे, लेकिन अभी भी काफी सारी चीजें हैं जो बतानी बाकी हैं, जो हम अगले लेक्चर में देखेंगे, ठीक है बच्चों। एंड आज के लेक्चर का एक थोड़ा सा समरी मैंने लेक्चर के एंड में डाला हुआ है, वो भी देख लो, वो भी लिख लो, पढ़ लो, जो भी है यूज हो जाएगा, आपको हेल्प हो जाएगा। And as usual, thank you very much for watching.